चलिए बात करें लास्ट सिक्योरिटी वैल्यूएशन। इसके बाद बिजनेस वैल्यूएशन का एक क्वेश्चन है जो इस आरटीपी में भी आया है, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड का वो क्वेश्चन है, वो करना जरूरी है। तो अभी हम सिक्योरिटी वैल्यूएशन का देख ले, कुछ नए क्वेश्चन है या कुछ अपडेशन है, लेकिन याद रखना बिजनेस वैल्यूएशन में ईवा का क्वेश्चन इकोनॉमिक वैल्यू एडेड का आया हुआ है जो आपको देखना है, आरटीपी में डाला हुआ है, तो वो क्वेश्चन आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। तो इस वीडियो के बाद, मतलब इस लेक्चर पहले सिक्योरिटी वैल्यूएशन होगा, उसके बाद बिजनेस वैल्यू। तो ये क्वेश्चन आया था, और सर ये क्वेश्चन कब आया था? ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में मई 2023। जब क्वेश्चन आया था तो उसी समय आपसे पूछा था, मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई कंफ्यूजन होगा, ये क्वेश्चन मैं डिस्कस कर चुका हूँ आपके साथ, बट फिर भी एक बार और डिस्कशन कर लेते हैं। कोई इन्वेस्टर है बिगिनिंग ऑफ 2022, ठीक है, has purchased substantial number of 8 years। किसी इन्वेस्टर ने 2022 के बिगिनिंग में 8 इयर्स वाला साढ़े सात परसेंट के एक हज़ार रुपये का बॉन्ड, उसका कूपन है 7.5%, एक हज़ार इंटू सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब कूपन मिलेगा हर साल 75। वो वाला जो बॉन्ड है वो 5% प्रीमियम पर खरीदा था। ठीक, लाइफ कितनी थी इसकी? 8 साल। और जिससे डिस्काउंटिंग करना है, अगर हम इससे डिस्काउंटिंग कर देंगे तो मार्केट प्राइस आ जाएगा। और वाईटीएम उस समय कितना था? 8.5%। हाउएवर, कितने साल का बॉन्ड्स था? 8 साल का। However, due to continuing war in Europe, the inflation is running very high in the economy of the country. The yield on bond is decreasing. बोले yield decrease हो रही है। Risk averse investor wants to protect himself from further loss. इन्होंने बेचने का डिसाइड किया 2023 में। खरीदा कब था? 2022। बेच कब रहा है? 2023। मतलब सर जस्ट एक साल बाद। आप, आप कहाँ खड़े हो एक्चुअल? अगर क्वेश्चन आप समझ गए हो ना कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। Yes sir, it mean sir जो खरीदा था अब इधर के पीरियड्स का हमको मतलब नहीं है, हम यहाँ बेचना चाहते हैं। मतलब अभी हमारे पास कितना साल है? 7 साल। और जो बॉन्ड हम खरीद रहे हैं, जो बॉन्ड अभी हमने होल्ड कर रखा है, इससे हमें कितने साल तक फायदा होने वाला है? 7 साल तक।
तो ठीक है, सात साल तक। सर ये बिगिनिंग है कि एंड है, तो अब वो डिस्काउंटिंग रेट देखकर ही समझ में आएगा, यहाँ तो कुछ लिखा नहीं है कि 2023 के एंड में बेच रहे हो कि बिगिनिंग में बेच रहे हो, एक साल बाद बेच रहे हो, 2022 में खरीदा था 2023 में बेच रहे हो। He has got a proposal from another investor जो खरीदना चाहता है, और वो कहता है कि मैं खरीद तो लूंगा पर मैं मैक्सिमम आपको दे दूंगा 797.50। वो आपको यहां देने को तैयार है 797.50, और आप इन्वेस्टर जो है वो इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड से बॉन्ड का वैल्यूएशन करना चाहता है, तो आपको बताना है क्या निकालना है भाई, market price, duration and volatility of bond. Market price मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू, मार्केट प्राइस बोला तो किससे करेंगे sir, eight point eight point five percent से डिस्काउंटिंग करेंगे, क्योंकि वाई टी एम कितना है 8.5। सर कितने साल के लिए, पहली बात कि जितना साल बचा हुआ है मुझे यहाँ का वैल्यू निकालना है, तो यहाँ से कितने साल है, सात साल है, और मुझे यहाँ का वैल्यू निकालना है तो मैं सात साल के लिए ही डिस्काउंटिंग करूंगा। यहाँ बच्चे फंसे हुए थे आठ साल की, सात साल, सात साल। सर ड्यूरेशन ऑफ बॉन्ड सात ही साल का, सर कैसे हो सकता है, मैं बेकार की बातें नहीं करूंगा एग्जाम पास में, तुम इधर उधर की बातें करके आपको फंसाऊं। सात साल और वॉलेटिलिटी का मतलब हो गया हमारा मॉडिफाइड ड्यूरेशन, आपको निकालना आराम से निकल जाता है। फिर बोल रहा है it will it be right decision of a new investor if he is looking for required. फिर बोल रहा है कि नए इन्वेस्टर अगर 12% पर एनम है, 12% पर एनम के हिसाब से इंट्रिंसिक वैल्यू निकालेगा तो इंट्रिंसिक वैल्यू वो निकाल ले और उसके हिसाब से डिसाइड कर ले कि हमें ये बॉन्ड खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। 12% के हिसाब से डिस्काउंटिंग कर लेना, 12% बोला है ना, हाँ 12%, वाई टी एम 12%। तो एक तो वाई टी एम के हिसाब से भी डिसाइड कर सकते हो, पहले उन्होंने निकाला सारा, ठीक है सर, उसके बाद ये निकाला, फिर 12% के वाई टी एम के हिसाब से उन्होंने काम कर दिया और वैल्यू कितना आ गया 817, जबकि इंट्रिंसिक वैल्यू वो बॉन्ड कितना 817, 817 मिलेगा, जबकि हम वो कितने में खरीदने का सोच रहा है 797, तो क्या खरीद लेना चाहिए यस, या फिर इस हिसाब से कर सकते हो, मतलब यील्ड मेथड, कुछ नहीं, ये ज्यादा सिंपल है, इंट्रिंसिक वैल्यू निकालिए, काम खत्म कीजिए। तो क्या इन्वेस्टर को बॉन्ड खरीद लेना चाहिए जो खरीदना चाहता था? बिल्कुल खरीदना चाहिए भाई, क्योंकि आपको मिलेगा आठ सौ सत्रह रुपये बीस पैसे, जबकि बॉन्ड के लिए आप कितना पैसा देने को तैयार हो 797.5। सर ये क्वेश्चन सिंपल था, ये क्वेश्चन सिंपल था, इसमें ज़्यादा कुछ मुझे समझाना भी नहीं था, आगे चल रहा हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर टू अच्छा क्वेश्चन है, एमटीपी में डला हुआ था अक्टूबर 2023 में, अक्टूबर 2023।
क्लियर है? Following information is related to the convertible bond of A Limited. Convertible bond of A Limited. A Limited के बॉन्ड, कन्वर्टिबल बॉन्ड है जो खरीदना चाहते हैं, विच इज करंटली प्राइस, और अब भी करंट मार्केट प्राइस है, करंट मार्केट प्राइस है 1060। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर। कन्वर्जन पैरिटी प्राइस 53 क्या होता था सर? पैरिटी, पैरिटी पता नहीं, आगे बढ़ते सर, सीरियसली नहीं पता, नहीं पता भाई। एक्चुअली ना पैरिटी का मतलब हो करता था आप बॉन्ड के बराबर शेयर का प्राइस, आपके एक बॉन्ड के बदले में कितने number of shares parity equal कर रहे थे। तो सर एक बॉन्ड हमारा 1060 का है, बदले में हमें कुछ शेयर्स मिलेंगे, कुछ, और किस प्राइस से मिलेंगे, जिस प्राइस से मिलेंगे उसको हम बोलेंगे पैरिटी प्राइस। सर ये तो हमको मालूम है 53, यस ये हमको मालूम है सर 53, तो इससे हमें नंबर ऑफ शेयर्स निकल जाएँगे कि एक बॉन्ड के बदले में कितने शेयर्स, उसको बोलते हैं पैरिटी प्राइस। एक बॉन्ड के बदले में जो शेयर्स, नंबर ऑफ शेयर्स है, तो उसका प्राइस क्या होना चाहिए, दिस इज पैरिटी प्राइस। हमसे अक्सर ये पूछा करता था, अब ये हमको दे दिया है और इससे वो आपसे नंबर ऑफ शेयर्स पूछ रहा है, तो नंबर ऑफ शेयर्स तो आराम से निकल जाएगा। कैसे निकलेगा? 1060 डिवाइडेड बाय 53, सर 20 शेयर्स। कुछ था नहीं, अगर आपको कन्वर्जन पैरिटी प्राइस पता तो आराम से काम हो जाए। Conversion premium, conversion premium, conversion premium का फॉर्मूला होता था sir current market price minus conversion value divided by conversion value into 100। उसका परसेंटेज दे रखा है 10.41667, तो 10.41667 डिवाइडेड बाय 100 कर देता हूँ, तो सर ये आ गया point one zero four one six six seven. और करंट मार्केट प्राइस हमको मालूम है कितना, 1060, और इसको क्या ले लेते हैं सर, एक्स, तो हो गया फिर तो 1066, नहीं 1060, 1060 डिवाइडेड बाय 1.10416 सर 960। तो सर करंट मार्केट प्राइस कितना आ गया, 960। ये तो आप ये फॉर्मूले से कम करें, परसेंट वैल्यू, और आपको स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड पूछा और percentage of downside risk, percentage of downside risk हम बोलते थे कि करंट मार्केट प्राइस से अगर बॉन्ड का प्राइस गिरा भी, मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू से कम तो नहीं होगा। डिवाइडेड बाय बेस क्या लेना, इस पे फंसे हुए थे, लेकिन उसने साफ साफ बोला कि यहाँ with respect to straight value लेना है, मतलब यहाँ डिवाइडेड बाय इंट्रिंसिक वैल्यू हो जाएगा, तो ये भी काम हो गया फिर तो।
आ, ये कितना है? Twelve point seven six six, तो करंट मार्केट प्राइस है one zero six zero divided by one point one two seven six six. Answer आ गया नाइन थर्टी नाइन, मतलब नाइन फोर जीरो, पता नहीं देख लेते, नाइन सिक्स जीरो आ रहा है, सिक्स जीरो, हाँ ये वाला भी आ गया, ये वाला भी आ गया, नाइन फोर जीरो भी आ गया। ठीक है, एक बार देखोगे टॉपिक तो समझ में आएगा, ऐसा नहीं कि एकदम से आपको समझ में आए। भाई साहब question number three danger question, और सर एग्जाम में आया था मई 2023। सर आपसे बन जाता क्या अगर आप एग्जाम देते तो? सच बोलूं नहीं बनता। हाँ करके आता, लेकिन मैं कुछ और ही करके आता। अगर आपने ये क्वेश्चन पहले नहीं देखा है तो नहीं बनेगा, क्योंकि सच-, सच्चाई ये है कि यार देखो पेपर होता है और पेपर के बाद हर टीचर का ओपिनियन आता है, मैं भी देखता हूँ, किसी से नहीं, सॉरी मुझे क्या करना। तो अगर पढ़ते बच्चों से तो बड़ा मुश्किल से बनता, पर था क्वेश्चन जरा देखो ना, देखते। अगर आपने एक बार नहीं देखा तो ये क्वेश्चन आपसे नहीं होने वाला है। अब यार बहुत सारे बच्चे बोलते हमसे बन जाता सर, तो भाई महान हो आप, नहीं बनता। पढ़े, बेहतरीन क्वेश्चन, उम्मीद नहीं थी कि आईसीएआई क्वेश्चन को इस तरह से करेगा, पता नहीं कहाँ से उठा कर लाया। An investor is considering purchase equity shares of Alpha Limited, ठीक है भाई, whose current market price 172.45, अभी प्राइस कितना है 172.45। सर एक अल्फा लिमिटेड है और उसका यह है जीरो, उसका प्राइस दिया है 172.4। The company is proposing, proposing, proposing dividend of rupees 6 for the year ended 31st March 2024. Proposing बोला है तो डी वन है कि डी जीरो, और मुझे ऐसा लग रहा था कि डी वन है। चलो ठीक है सर, ये तो हो जाता। मैं क्या नहीं होता हमको ये समझ में नहीं आ रहा, वो देखते ना आगे कितना रुपए डिविडेंड मिलेगा, बोले छह रुपए। ये कब की बात है, फर्स्ट ईयर की। Alpha Limited is expected to grow 20% per annum for next 4 years. अब यार यहाँ दिक्कत है, नेक्स्ट 4 ईयर मतलब यहाँ के बाद 4, मतलब ये दूसरा साल हो गया, ये तीसरा साल हो गया, ये चौथा साल हो, यहाँ के बाद 4 लेना कि आगे से 4। यहाँ फंस गया था मैं सर, पर हम नहीं फंसते, हमको मालूम है नेक्स्ट 4 ईयर मतलब हम यहाँ से अगले 4 साल लेते, ठीक है, तो भी कौन सा सही हो जाता। आगे बढ़े, ओके सर, और फिर क्या बोला, उसके बाद growth rate over the next three years, मतलब नेक्स्ट थ्री इयर्स मतलब समझ रहे हो ना सर, ये पांचवा साल, ये छठवां साल और ये सातवां साल, नेक्स्ट थ्री ईयर में जो ग्रोथ रेट है वो डिक्लाइन होके linearly by hundred basis points, मतलब भाई ग्रोथ रेट पहले कितना था, बीस परसेंट, तो सर यहाँ तक बीस बीस परसेंट था और फिर वन परसेंट डिक्लाइन होके यहाँ हो गया नाइनटीन परसेंट, यहाँ हो गया एटीन परसेंट और यहाँ हो गया सेवनटीन परसेंट, यही बोल रहा। और उसके बाद बोले इस्टेब्लिश हो जाएगी ग्रोथ, ठीक है। और डिस्काउंटिंग किससे करना है, ट्वेंटी परसेंट से, ठीक है। तो सर हमें वैल्यू निकालना, अगर मुझे दिख रहा है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर, वैल्यू निकालूँगा और डिसाइड करूँगा कि शेयर खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। Dividend values to be taken two decimal places, ठीक है भाई। यहाँ तक अगर मैं रिक्वायरमेंट ना देखूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, इससे सिंपल क्वेश्चन हो नहीं सकता। हमें प्रेजेंट वैल्यू, यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता था चार साल तीन साल पर बच्चे करने वाले कर लेते हैं। बैंड तो इसके बाद बची की मांग क्या रहा। Question to calculate the stable growth rate, stable growth rate of Alpha Limited after the end of seven year. सात साल के बाद स्टेबल ग्रोथ रेट क्या होगा ये बताइए, बता सकता है? सेवनटीन परसेंट ना सर, खत्म कहानी। नहीं बेटे नहीं, मुझे ऐसा लगा था कि सेवनटीन परसेंट क्वेश्चन में खेल था ना यार, बहुत बड़ा खेल है। और दूसरे नंबर पे क्या मांग रहा है कि एडवाइस मांग रहा कि बताइए हमें ये शेयर खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। If the investor has a stable target growth rate कितना परसेंट, पंद्रह percent, stable target growth rate of fifteen percent per annum. मतलब सर है क्या एक्चुअली पता नहीं। अब देखो इंस्टीट्यूट नहीं, मैंने क्या सर आप क्या करते हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा है भाई सात साल बाद तो ग्रोथ रेट सेवनटीन परसेंट है, ये क्यों पूछ रहा है भगवान ही जानता है। और दूसरा मुझे ऐसा लग रहा है कि यार ये पंद्रह परसेंट से ग्रोथ रेट से आंसर निकालना है, तो ठीक है पंद्रह परसेंट से, मुझे ऐसा लग रहा है सात साल बाद पंद्रह हो सकता था। बहुत कुछ सोचा, अभी क्या सोच करना है वो बात करते, जो हो गया हो गया। और उसने बीस परसेंट का फैक्टर दे रखा, ठीक है। अब सुनना ध्यान से इन्होंने क्या किया।
पहले मेरी बात सुनो, यहाँ जो भी डिविडेंड है, ठीक है सर, उसकी उन्होंने निकाला present value, okay no issue, present value निकाल, जो भी डिविडेंड, सिर्फ dividend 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 dividend, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाला और उसको 172 से माइनस कर दिया। फिर से आखिर ये 172.45 आया कहां से होगा, जरा सोचते। सर ये तो प्राइस है ना बेटे, ये आया कहां से होगा? तो उन्होंने कहा देखो ये ऐसे आया होगा, बिल्कुल ध्यान से समझना बेटे वो क्या कर रहा। बोले 172.45 में दो चीजें हैं, क्या क्या है सर? एक तो है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ डिविडेंड, ठीक है सर, और एक तो होता है sir present value of terminal value, है ना, आप समझते हो ना टर्मिनल वैल्यू, यस सर। तो बोले अगर इसमें से मैं ये माइनस कर दूं तो फिर यही बचा, आप समझ रहे हो, ये बचा। मतलब सर अगर मैं 172.45 में से present value of dividend minus कर दूं, माइनस करके मैं बता रहा हूं, मेरे पास सॉल्यूशन है। फिर से इन्होंने डी वन माला छह रुपए और सात साल तक ग्रोथ और उसका 34.60 निकाला। पहले मैं क्या करने जा रहा हूं पहले सुन लेना, 34.60 और 34.60 इसमें से माइनस कर दिया, 34.60, तो सर 172.45 माइनस 34.60, तो सर ये आ गया 137.85। अब बताओ ये कहाँ से आया होगा सर? ये वाला होगा फिर तो, मतलब सर यहाँ जो टर्मिनल वैल्यू होगी उसको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई किया होगा तब तो ये आया होगा, यस। और जब सात साल बाद टर्मिनल वैल्यू कैसे निकाली होगी, मतलब आपने पी सेवन कैसे निकाला भाई? सर वो हमने ऐसे निकाला होगा, D eight divided by K E minus G, है ना, और फिर इसको आपने प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई किया होगा तो फिर आपका ये आंसर आ गया हंड्रेड परसेंट सही। क्या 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 क्या, अभी सुनो बस, मैं अब धीरे धीरे देख लेना। It mean sir ये जो वैल्यू बचा है इसमें से डिविडेंड तो हटा दी, जो वैल्यू बचा है वो सातवें साल की वैल्यू को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर रहा है, और सातवें साल की वैल्यू कैसे आएगी, D eight divided by K E minus G, yes. तो बताओ जी कितना, क्या आपको ये पता है? हाँ सर। क्या आपको ये पता है? Yes sir. इसमें ग्रोथ आएगा, ग्रोथ, ग्रोथ ही तो पता करना है। जब आपको पी सेवन पता है तो ग्रोथ ही तो पता करना है, that's it.
इसको बोलते इंप्लाइड ग्रोथ। अगर शेयर का जो प्राइस है, जो प्राइस है उसके हिसाब से बताओ इंप्लाइड ग्रोथ रेट एक्चुअल में कितना है। इंप्लाइड ग्रोथ रेट ये पूछा था एक्चुअल, नहीं बनता है बिना एक बार बना ये बनता है। तो देखिए कि कैसे किया है, बस अब तो समझ में आ गया आपको। ये किया, ठीक है सर, इसमें से इन्होंने ये माइनस किया तो one thirty seven point, one thirty seven point eight five आ गया। और उसके बाद इन्होंने ये किया, किया प्राइस कितना होना चाहिए 137.85, ये हमको मालूम है। और 17.04, 17.04 आपका ये होगा 7, और 1 प्लस जी कर लिया और 20 माइनस जी कर लिया। मेरे ख्याल से इसके बाद मैथ्स करोगे, मैं मैथ्स में फंस जाता हूँ तो मैंने ना पहले इसको इससे डिवाइड कर दिया, टेंशन खत्म। मतलब यहाँ मैंने point two seven nine one कर लिया और इसको हटा दिया। ये क्या चीज़ है मालूम ना, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर है सेवन्थ ईयर का। ओके, और फिर इसको सॉल्व कर लिया, अब तो सॉल्व हो जाएगा, नहीं होगा तो भाई एक दूसरे की हेल्प कर देना। उस हिसाब से ग्रोथ रेट निकाला और ग्रोथ रेट कितना आ गया 16%। तो जो प्राइस दिख रहा है ना उसके हिसाब से सातवें साल में ग्रोथ रेट 16% होना चाहिए, सातवें साल के बाद से। ठीक, 16 होना चाहिए नहीं है, एक्चुअल में 16% ग्रोथ रेट। आपको अब एडवाइस करना कि ये शेयर हमें खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। अगर आपका टारगेट है कि आपको 15% का ग्रोथ रेट चाहिए, जबकि एक्चुअल में कितना है सर, एक्चुअल में तो 16% कमा रहा है यार, 16% का ग्रोथ है तो बिल्कुल खरीद लेना चाहिए। Since growth rate is more than target, आप कमा कितना आ रहा है 16, शेयर के प्राइस के हिसाब से आपको चाहिए कितना 15, तो ठीक है खरीदो। मैंने कहा ना ये क्वेश्चन नहीं बनने वाला है अगर आप नहीं करके जाते। तो 20 मिनट हो चुके हैं, आगे बढ़े। यस बढ़े। क्वेश्चन नंबर 4 पढ़े जी। ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, पढ़ते हैं। ये बायबैक का क्वेश्चन आया था, इस टाइप का क्वेश्चन करवाया हूँ, पर इसमें थोड़ी सी एक पॉइंट की वजह से बच्चे फंस गए। मई 2023 में आया हुआ है, डिस्कशन भी किया। देखा, high growth limited has having an excellent growth over a number of years. The board of director is considering a proposal to rewards its shareholder by buyback कर रहा है आप 20% शेयर्स।
At a premium. Premium पे ही तो बाईबैक होता है, बीस परसेंट शेयर्स बाईबैक कर रहे हैं। प्रीमियम जो पे करोगे, इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, इसकी वजह से गड़बड़ हुआ था। जो प्रीमियम दोगे मतलब जो शेयर खरीद रहे हो तो जो पैसे दे रहे हो, पैसों जो शेयर का प्राइस बनता है फेस वैल्यू, उसके ऊपर जो एक्स्ट्रा दे रहे हो जिसको बोलते हो प्रीमियम, जो प्रीमियम दे रहे हो वो अपनी जेब से नहीं दोगे, उसके लिए आप बैंक से लोन लोगे, बैंक से लोन। और इंटरेस्ट जो है वो कहाँ से माइनस होगा, बोले रिजर्व से या अर्निंग से हम इंटरेस्ट माइनस करेंगे। कंपनी के मार्केट कैप कितना है, पंद्रह हजार करोड़, और ईपीएस कितना है छह सौ, और प्राइस अर्निंग कितना है पच्चीस, तो एमपीएस निकल जाएगा छह सौ इंटू पच्चीस, एमपीएस बोलो, एमपीएस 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 छह सौ इंटू पच्चीस, सर पंद्रह हजार रुपये एमपीएस है, और पंद्रह हजार करोड़ से है, तो पंद्रह हजार करोड़ डिवाइडेड बाय पंद्रह हजार, मतलब सर एक करोड़ शेयर्स थे। अगर नंबर ऑफ शेयर्स की बात करो तो एक करोड़ शेयर्स है, उसमें ट्वेंटी परसेंट बाई बैक कर रहा है, मतलब आप टू जीरो करोड़ बाई बैक कर रहे हैं, तो आपके पास पॉइंट एट जीरो करोड़ शेयर्स बचेंगे लास्ट में, ठीक है। अच्छा अर्निंग कितना था सर, अर्निंग था सर एक शेयर पर छह सौ, तो टोटल एक करोड़ शेयर है, तो आपकी अर्निंग अभी आप कमा रहे हो छह सौ करोड़ रुपया कमा रहे हो। द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को ये लग रहा है कि बाईबैक के बाद शेयर का प्राइस दस हजार रुपए होगा और price earning ratio post buyback कितना होगा, सेम ही होगा। तो बाईबैक के बाद का ईपीएस निकल सकता है क्या सर? दस हजार रुपए और प्राइस अर्निंग रेशियो कितना रहेगा, ट्वेंटी फाइव ही रहेगा, तो दस हजार डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फाइव तो चार सौ रुपये, चार सौ रुपये आ गया। ये हमारा क्या आ गया, क्या आ गया, क्या आ गया सर, ईपीएस आफ्टर बाईबैक। और लोन जो है वो कितने परसेंट के हिसाब से, सोलह परसेंट के हिसाब से, टैक्स का रेट कितना है थर्टी परसेंट। तो बताइए interest amount which can be paid, चलो इंटरेस्ट अमाउंट निकालते हैं। क्या बाईबैक के बाद का ईपीएस मालूम है सर चार सौ, और कमाई टोटल कितने की हो रही है छह सौ करोड़, उसमें से माइनस क्या कर दोगे interest, interest after tax one minus tax करना पड़ेगा, वन माइनस पॉइंट थ्री जीरो। और सर बाईबैक के बाद, बाईबैक के बाद, बाईबैक के बाद आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स कितने बचेंगे पॉइंट एट करोड़। बस इसको सॉल्व कर लो, इंटरेस्ट का अमाउंट आ जाएगा। मतलब सर ये पॉइंट सेवन जीरो एक्स है।
पॉइंट एट इंटू चार सौ माइनस छः सौ divided by point seven. Sir तो ये आ गया चार सौ करोड़, ये इंटरेस्ट का अमाउंट आया क्या, डिवाइडेड बाय सोलह परसेंट, तो पच्चीस सौ करोड़ आ गया लोन, लोन, और ये आ गया इंटरेस्ट। और कितने शेयर्स बाय बैक कर रहा है सर, पॉइंट टू करोड़, तो एक शेयर पच्चीस सौ डिवाइडेड बाय पॉइंट टू करोड़, तो सर एक शेयर बारह हजार पाँच सौ रुपये में बाई बैक कर रहा है, बारह हजार पाँच सौ में बाई बैक नहीं कर रहा है, यही गड़बड़ हुआ था। अब यार शेयर का प्राइस आज कितना है सर, आज है पंद्रह सौ रुपए, पंद्रह हजार रुपए, और आप बारह हजार पाँच सौ में कैसे बाई बैक कर सकते हैं? ये जो बारह हजार पाँच सौ है वो बाई बैक प्राइस नहीं निकला, ये प्रीमियम, क्योंकि ये जो पैसा है ना एक्स, ये सिर्फ प्रीमियम के लिए पैसा उठाया, उसका इंटरेस्ट है। तो अगर कहूँ बाईबैक कितने में कर रहे हैं, तो बाईबैक कर रहे बारह हजार पाँच सौ पकड़ लीजिए प्रीमियम, और मार्केट प्राइस क्या है भाई आजकल सर, पंद्रह हजार रुपए है मार्केट प्राइस, तो पंद्रह हजार प्लस बारह हजार पाँच सौ, तो टोटल मिलाकर सत्ताईस हजार पाँच सौ में बाईबैक हो रहा है। इसने पूछा नहीं, बस बोले बाईबैक प्रीमियम पर शेयर बताइए, तो आंसर आएगा बारह हजार पाँच सौ। बस बात खत्म। कहाँ है क्वेश्चन, हे भगवान, मेरे हिसाब से तो ये आना चाहिए था, कहाँ गड़बड़ कर लिया यार। Buyback premium per share, amount of loan पच्चीस सौ करोड़, यहाँ तक ठीक है। नंबर ऑफ शेयर्स बीस लाख, तो बायबैक प्राइस पर शेयर, भाई यहाँ देखना, यहाँ गड़बड़ लग रहा है। बायबैक प्रीमियम पर शेयर वो करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से बता सर, इससे तो ये तो, अ, कैलकुलेशन अलग तरीके से कर रखा है, पता नहीं, इससे तो मैं सहमत नहीं हूँ, क्योंकि साफ साफ बोला है कि जो लोन ले लिया जा रहा है, अगर क्वेश्चन में फिर से पढ़ो कि the premium is to be paid by raising a loan from the bank, मेरा इस सॉल्यूशन से कोई लेना देना नहीं है, इन्होंने कुछ और ही तरीके से कर रखा है, मैं कुछ नहीं कर सकता, वो आप देख लेना, आप ऐसे ही करना जैसे इन्होंने किया है। इन्होंने जो बारह हज़ार पाँच सौ रुपया निकला ना, उसको बायबैक प्रीमियम नहीं बोला, उन्होंने उसको बायबैक प्राइस बोला, यहाँ तक तो निकल ही गया था। और बायबैक प्रीमियम वो अब भी पोस्ट बायबैक से कर रहे हैं, वो आप देख लेना। आ, मेरे हिसाब से, अ, बायबैक प्रीमियम पर शेयर तो यार बारह हज़ार पाँच सौ लग रहा है, पर ठीक है, मैं कुछ नहीं कर सकता, आप अपने हिसाब से देख सकते हो। ठीक है सर।
ओके, चलिए आईसीएआई का आंसर है, इसमें कुछ नहीं। तो और एक क्वेश्चन है, करवा ही देता हूँ, टेंशन खत्म। कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में बाद में बिजनेस वैल्यूएशन का क्वेश्चन है, उसको मैं बाद में देखने वाला था, पर अब उसके लिए अलग से वीडियो नहीं बना रहा हूँ, खत्म कर रहा हूँ। वैसे भी ये भी रटना ही है, पिछला भी रटना है, वो अपने हिसाब से, यहाँ भी मैं बोलूँगा तो मेरे हिसाब से चल नहीं सकते ना यार, क्या करना है, क्या होना चाहिए, ये सब कहानी नहीं बता रहा हूँ, बस कर लेना ऐसे। इस क्वेश्चन में अमेंडमेंट भी है क्योंकि ये स्टडी मैट में भी डला हुआ, तो काम काम की बात करेंगे। ईवा का क्वेश्चन है, और सर ईवा क्या होता था? NOPAT minus invested capital into W S C C, that's it. ज़्यादा कहानी नहीं बताऊंगा इसमें, जो इंस्टीट्यूट ने किया है वो ये आरटीपी में भी डला हुआ है। अभी इस ये वाला क्वेश्चन आरटीपी नवंबर 2024 अटेम्प्ट के लिए भी डला हुआ है, तो थोड़ा सा ध्यान से देख के चले जाना। क्या था सर इस क्वेश्चन में? और सर ये पहले कब कहाँ डला हुआ था? एमटीपी में भी डला था सितंबर 2023 में, तो आने के चांसेस बनते हैं। इसमें कुछ नहीं है यार, पहले नोपेट निकालते, नोपेट के लिए हम क्या देखते? ईबीआईटी, और ईबीआईटी कितना है सर? ईबीआईटी है सर, ईबीआईटी है, ईबीआईटी है 615। सर इस टैक्स से अब हमको कोई लेना देना नहीं है, टैक्स के रेट से मतलब है। तो सर 615, 615 का 30%, सर टैक्स आ गया 184.50 माइनस 615, तो सर ये नोपेट आ गया 430.50, बिल्कुल आ जाता नोपेट, लेकिन यहाँ एक प्रोविजन है non cash expenditure, bad debts provision है 30 लाख, और बैड डेट्स प्रोविजन है तो प्रोविजन नॉन कैश एक्सपेंडिचर होता है, यहाँ प्लस कर रहा है। सर सारे नॉन कैश एक्सपेंडिचर को प्लस करना है कि नहीं बेटे? ईवा के लिए बहुत सारे एक्सपेंडिचर को एडजस्टमेंट करना होता है, उतना लिस्ट आपको याद नहीं रखना, रख भी नहीं पाओगे, बस बैड डेट्स है तो आपको प्लस करना पड़ेगा। तो सर प्लस तो पहले होना चाहिए था, वो तो बिफोर टैक्स है आफ्टर टैक्स, भाई साहब अपना ऐसे प्लस करना है बस, बिफोर टैक्स आफ्टर टैक्स की कोई बात नहीं करनी। तो 430.5 प्लस 30, तो सर 460.50 ये आ गया हमारा नोपेट। एक हमको ये निकालना था 460 पॉइंट कितना 50, ये निकाला है कि ये निकाला होगा और क्या, यस सर 460.50। ऐसे ही करना है अपना, अपने हिसाब से प्लस माइनस मत कर देना कि अपना दिमाग चला रहा है, नहीं कॉन्सेप्चुअल ये नहीं है, मत करो मत करो। मैं बाई बैक में देखा ना, अभी मैं अपना ज्ञान देने लगा, बाद में पता लगा आंसर कुछ और ही है, इसलिए ठीक है सर। अब बात किसकी करते, अब बात करते हैं डब्ल्यू एस सी सी।
ओके, चार सौ साठ पॉइंट फाइव जीरो आ गया। यस सर। अब बात होती है W S C C, W S C C, W S C C, W S C C, W S C C में देखो इक्विटी कितना है और डेट कितना है। सर ये इक्विटी और रिजर्व दिख रहा है, ये सर दिख रहा है बारह सौ, ठीक है, और नॉन करंट बोरिंग कितना दिख रहा है एक सौ पचास, तो टोटल कितना हो गया तेरह सौ पचास। और प्री टैक्स को कॉस्ट ऑफ को पोस्ट टैक्स कर देना तो बारह, और टैक्स है बारह इंटू पॉइंट सेवन, तो सर ये आ जाएगा एट पॉइंट फोर, और के ई दिया है दस परसेंट, ये आ गया दस, तो डब्ल्यू एस सी सी निकल सकता है बारह सौ into eight point four M plus एक सौ पचास into ten M plus M R C divided by तेरह सौ पचास, डब्ल्यू एस सी सी आ गया eight point five eight percent. कल है क्या नाइन पॉइंट एट टू कैसे आ गया भाई, गलत ले लिया सर, होता है जल्दी में। बारह सौ इक्विटी है ना, तो इधर दस और इधर एट पॉइंट फोर, आपसे भी हो सकता है। तो सर बारह सौ इंटू दस एम प्लस एक सौ पचास into eight point four M plus M R C divided by तेरह सौ पचास, तो नाइन पॉइंट एट टू तो सही है, नाइन पॉइंट एट टू ये भी हो गया। अब क्या बचा हमारा, तो इसमें से नोपेट हमको मालूम है क्या? यस सर, नोपेट हमको पता है, नोपेट हमको पता है चार सौ साठ point five zero into nine point eight two percent. अब बात करते हैं इन्वेस्टेड कैपिटल। इन्वेस्टेड कैपिटल तो सर वही आता ना, तेरह सौ पचासी तो लिखते हैं, नहीं बेटे, प्रोविजन भी प्लस होगा कितना, तीस लाख। तो सर डब्ल्यू एस सी सी निकालते समय क्यों नहीं किया, मैं बहुत सारी बातें नहीं करने वाला हूँ। प्रोविजन इन्वेस्टेड कैपिटल में, इन्वेस्टेड कैपिटल का मतलब क्या होता है, पैसा कितना लगा रहे हो, तो जो डेटर्स है उसमें प्रोविजन नॉन कैश एक्सपेंडिचर है वो तो बढ़ जाएगा ना यार। तो मतलब यहाँ टोटल मिलाकर कितना लेना पड़ेगा, यहाँ आपको तेरह सौ अस्सी लेना पड़ेगा, दैट्स it. कोई if but ये वो मत करो, वो रेगुलर क्लास में समझने के लिए ठीक रहता कि यार नहीं इंस्टीट्यूट को ऐसे करना चाहिए था, ये वो बहुत सारा डिटेल नहीं समझा। ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ, बस मैंने कहा कि आपको देखना पड़ेगा, ऑलरेडी करवा चु-, ठीक है, तो बस कुछ करना नहीं है, क्या करना है, कुछ भी नहीं बचा फिर तो तेरह सौ इंटू नाइन पॉइंट एट और नौ पेट में से ये माइनस कर देना, आंसर आ जाए। सर रटना पड़ेगा कि हाँ जी, ये वाला क्वेश्चन था, आईसीआई ने और भी अलग-अलग तरीके से कर रखा था इसको। अभी क्या करना है मैं फिर से बोलूं, सीधा क्या देखना सर, सीधा देखेंगे हम ई बी आई टी।
E B I T, E B I T ये 800, और टैक्स का रेट मालूम है क्या सर? टैक्स का रेट 231 डिवाइडेड बाय 770, सर 30% है, 30% तो 800 माइनस 30% 560, और इसमें क्या ऐड कर देना, प्रोविज़न। प्रोविज़न कितना दिया है? प्रोविज़न है सर 40 लाख, तो 40 लाख ऐड कर देना, तो टोटल कितना आ जाएगा 600, ठीक है ना यार, 800, 800 इंटू सत्तर परसेंट पाँच सौ साठ प्लस चालीस, छः सौ, छः सौ क्या आ गया नौ पैट। ऐसे ही करना है जैसे मैं करवा रहा हूँ सर, पर यहाँ नौ पेट तो कुछ और ही निकला है, कहाँ गया भाई कुछ, यहाँ तो नोपेट कुछ और निकला, इससे मुझे कोई मतलब नहीं, मैंने जैसे बोला वैसे करो। मतलब ये क्वेश्चन आपके बुक में है, प्लीज कट कर देना, मैं जैसे कर रहा हूँ वैसे करना। ओके, तो सर नोपेट कितना आ गया? नोपेट आ गया 600 नेट ऑपरेटिंग। अब बचा क्या सर, डब्ल्यू एस सी सी कर ले क्या? चलो डब्ल्यू एस सी सी कर लो। इक्विटी कितने का है 1600 और ये कितने का है 200, तो चलो, और इसका के ई कितना है सर? इसका है 12% और डेट का 15, तो 15 into point seven ten point five, तो 1600 इंटू बारह एम प्लस दो सौ into ten point five M plus M R C divided by सोलह सौ, दो सौ, अठारह सौ, तो ये आगे eleven point eight three percent. मेरा डब्ल्यू एस सी सी तो सही निकला होगा, 11.83 या 84%, यहाँ तक ठीक है, ये भी ठीक है सर। अब बच्चा सर इन्वेस्टेड कैपिटल, तो 1600 प्लस 200 प्लस कितना कर देना 40, तो सर यहाँ ले लेना 1840 का 11.83%, बस ऐसे ही कर। ओके, 1840 का जो भी परसेंटेज निकला होगा वो कर देना, इसने अल्टरनेटिव वगैरह दिया है, भूल जाओ जैसे मैंने करवाया कर देना, that's it. ठीक है जी, ओके सर, बस अब कुछ, अब सब कुछ खत्म हो गया है। बिल्कुल ध्यान से, अगर आपको अभी क्योंकि लास्ट टाइम है, बहुत ज़्यादा डीप में घुसने की ज़रूरत नहीं कि यार कॉन्सेप्ट में घुस रहे हैं, खत्म। इतना अपडेटेड भी क्वेश्चन डाल दिया मैंने, और मैंने जो लेटेस्ट क्वेश्चन है वो भी डाल दिया, सफिशिएंट है आपके लिए। Thank you so much, bye bye.